नमस्कार दोस्तों, मैं हूं anjanachauhan। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही खास है आप सबके लिए। बहुत ही अच्छी चीज़ बालों के लिए लेकर आई हूं। जो बाल झड़ रहे हैं, रूखे सूखे बेजान हो गए हैं, झाड़ू जैसे हो गए हैं, मतलब ये लगता है कि सारे बाल निकलते चले जा रहे हैं, झड़ते चले जा रहे हैं बाल। उसके लिए आज मैं आपके बालों के लिए लेकर आई हूँ। मजबूत भी करेगा, शाइनिंग भी आएगी, चमक भी आएगी, हर चीज़ होगा आपके बालों में। ठीक है, पहली चम्मच, पहला चीज़ लेना है आपको, एक चम्मच आपको चाय पत्ती लेना है। इसमें कैफीन होता है, ये आपके बालों में डार्कनेस देती है और प्रोटीन भी देती है, विटामिन भी देती है। और दूसरी चीज़ है, इसमें मेथी ले रही हूँ दोस्तों। methi kalonji ऐसी चीज़ है दोस्तों कि आपके बालों में कंडीशनिंग का काम करता है, बाल झड़ना रोकता है। इसमें आयरन होता है, कैल्शियम होता है, पोटेशियम होता है, सोडियम होता है और दोस्तों फाइबर भी होता है। पंद्रह तरीके इसमें अमीनो एसिड पाए जाते हैं। अब तीसरी चौथी चीज़ ले रही हूँ दोस्तों, एलोवेरा। एलोवेरा आपके बालों के लिए दोस्तों वरदान का काम है। ये त्वचा के लिए और बालों के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है, क्योंकि इसमें अमीनो एसिड पाया जाता है, बहुत सारे खनिज से भरा हुआ है। रूखे सूखे बाल में ये चमक लाता है, शाइनिंग लाता है, कंडीशनर का काम करता है और बालों का विकास बढ़ाता है। विटामिन ए भी होता है। अब ये ले रही हूँ प्याज। प्याज में दोस्तों सल्फर होता है और प्याज समझ लीजिए एक ऐसी चीज़ है कि अगर आपके बाल पूरी तरीके से जा रहे हैं तो वो प्याज प्याज जो है आपके बाल को वापस ला सकता है। और इसमें ये करी पत्ता ले रही हूँ, इसमें iron, calcium, vitamin E, magnesium, potassium, vitamin C पाया जाता है बहुत ज़्यादा करी पत्ता में। बहुत जल्दी जल्दी मैं आपको बता रही हूँ। और इसको लेने के बाद सारी चीज़ें मिक्सी के जार में आपको डाल देना है दोस्तों। और कलौंजी मेथी को हो सके तो भिगो के रखिएगा, ताकि पीसने पीसेंगे ना तो बहुत अच्छी तरीके से वो पीस जाए और उसकी सारी गुडनेस इस पानी में आ जाए। ठीक है, अभी तो हो ही जाएगा, आप देखते रहिए, वीडियो पूरी देखिएगा। एक रिक्वेस्ट है दोस्तों आपसे कि अगर मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, सपोर्ट करिए दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा इसको, और मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बालों के लिए लेकर आती रहूँगी। और दोस्तों इसको क्या करना है, आपको धीमे आंच में इसको उबाल लेना है। तेज उबालिए, धीमे उबालिए, बस उबल जाना चाहिए बहुत अच्छी तरीके से। हर चीज़ पक गई है। अब एक छन्नी की मदद से इसको छान लीजिए, बहुत ही जल्दी छन जाता है, लेकिन थोड़ा सा गर्म रहे तभी इसको छानिएगा। ठीक है, ये देखिए बहुत जल्दी ये छन गया है। अब आपको इसमें कुछ पाउडर डालने हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा आपके बालों में एक अच्छा कलर लाएंगे और प्रोटीन विटामिन बहुत अच्छा आपके बालों में मिलेगा, जो कि बेजान हो चुके बालों में जान आएगी। ये है दोस्तों हिना पाउडर। लोग कहते हैं कि हिना लगाने के बाद बाल ड्राई हो जाते हैं, इसीलिए मैंने एलोवेरा का यूज किया है। एलोवेरा अगर पड़ जाएगा तो हिना से बाल कभी भी ड्राई नहीं होते हैं। ठीक है, ये आपके बालों में एक अच्छा कलर भी देगा और आपके बालों को जो झड़ रहे हैं ना, मेथी कलौंजी और प्याज की वजह से आपके बाल रुकेंगे भी। ये इसमें गुड़हल का फूल का पाउडर मैंने लिया है, इसको आप डालिए, इससे आपके बालों में बहुत सारा प्रोटीन मिलेगा, बहुत विटामिन सी इसमें इतना ज़्यादा विटामिन सी दोस्तों पाया जाता है, मैं आपसे क्या ही बताऊं। सबसे अच्छी चीज़ बालों में कलर लाने के लिए और ताकतवर बनाने के लिए होता है ये इसका गुड़हल का फूल। और अगर ताज़ा मिलता है तो बहुत अच्छा है, नहीं मिलता है तो पाउडर डाल लीजिए। अब ये आपके बालों के लिए अमृत है आंवला पाउडर, कलर तो देता ही दो देता है दोस्तों। जो बच्चे हो चाहे बड़े हों, आंवला पाउडर अगर खाने लगते हैं, पानी में डाल के पीने लगते हैं और लगाने भी लगते हैं सत्रह सोलह सत्रह साल से, तो उनके चालीस साल तक बाल बिल्कुल सफ़ेद होने नहीं पाते हैं। आंवला ही एक चीज़ ऐसी है जो बाल झड़ने से रोक सकती है और बहुत लंबे समय तक बाल आपके सफ़ेद नहीं होने पाएंगे अगर आंवला जूस पी रहे हैं, आंवला का पाउडर खा रहे हैं। अलसी खाना शुरू करिए, मेथी का पाउडर बनाइए, कलौंजी का पाउडर बनाइए, ये सब खाइए भी। फिफ्टी परसेंट ये सारा काम करता है और फिफ्टी परसेंट अगर आप अच्छी अच्छी चीज़ें खाते हैं तो उससे आपके बाल नई ग्रोथ आपके निकलना चालू हो जाएगी। ये चीज़ का विश्वास करिए, पाउडर ज़रूर बना लीजिएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। उसके बाद दो चम्मच आपको इसमें कॉफ़ी पाउडर डालना है। इसमें भी बहुत सारा कैफीन होता है, बालों में डार्क कलर लाएगा ये ये आपका कॉफ़ी। और आप इसमें बहुत सारे विटामिन भी पाए जाते हैं, बहुत सारे से प्रोटीन पाया जाता है। आपके सारे विटामिन सब कुछ देगा कॉफ़ी और सारे हिबिस्कस पाउडर, आंवला और सारी चीज़ें जो मैंने डाला है। गजब का पाउडर बना है दोस्तों, मतलब गजब की ये हेयर पैक बनाया है कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो इसमें ना पड़ी हो और आपके बालों के लिए वरदान है। बेहद अच्छा खाद है। एक रात के लिए रखना है, दूसरे दिन जब आप इसका जो है प्लेट खोलेंगे तो आपको ऐसा कलर मिलेगा और इसमें कोई चीज़ ऐसे मतलब कण नहीं है कि फंस जाएगा, नहीं, हर चीज़ छनी हुई है। और पाउडर भी बहुत ज़्यादा बारीक था। ये बेस्ट हेयर कलर बन करके आपके बालों के लिए तैयार हो चुका है, नेचुरल। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब इसको मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। दोस्तों आप जानते हैं कि ये अगर सात से आठ साल का बच्चा है ना, उसे भी आप ये लगा सकते हैं। इसमें कोई भी केमिकल ज़रा सा भी नहीं है। बालों में बहुत ज़्यादा अच्छी खाद मिलेगी, पोषण मिलेगा। मतलब जैसे नहीं कि पेड़ सूख जाते हैं और उनको पानी नहीं मिलता, खाद नहीं मिलती, और जैसे डालने लगो एकदम हरा भरा हो जाता है। बाल देखिए हल्के हल्के सफ़ेद हो गए हैं, इसी से बाल काले भी होंगे और इसी तरह से लगा लीजिए। लेकिन मुझे जो सबसे ज़्यादा पसंद है ना, तो इसको हल्का सा पतला कर लीजिए। मैं पतला कर लेती हूँ हल्का सा, क्योंकि बाल घने हैं मेरे। और बस एक कॉटन लेती हूँ, इसके सहायता से मैं अपने बालों में कस के पूरे जड़ों तक पूरा भिगो देती हूँ। इससे क्या है ना कि ये पानी हल्का सा बन जाता है ना, तो ये आपके रोम क्षेत्र में अंदर तक जाएगा, तो बाल जो अंदर भी रूखे सूखे बेजान हो चुके हैं, उनकी जड़ें कमज़ोर हो गई हैं, उनको ये नई ग्रोथ देगा। ठीक है, ज़रूर देगा दोस्तों, क्योंकि इसमें कलौंजी, मेथी और जो प्याज और एलोवेरा जो पड़ गया है, इसकी वजह से इसके फ़ायदे दुगने हो गए हैं। बाल देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, इसी तरह से आपके भी बाल हो जाएंगे। ठीक है, लगाते रहिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। नमस्ते दोस्तों।